तो एक चीज तो क्लियर है, अगर आप एक बच्चे के पेरेंट हैं या आपके घर में वो छोटा बच्चा है जिसे खाना खिलाते समय आप मोबाइल का उपयोग कर रहे हैं, जैसा कि चेतन जी ने बताया कि बहुत सारे माता-पिता अपने छोटे बच्चों को खाना खिलाते समय एक हाथ में मोबाइल पकड़ा देते हैं, बच्चा देख ही नहीं रहा है कि वो खा क्या रहा है, उसे पता ही नहीं कि आज मम्मी ने क्या खिलाया। ये सबसे बड़ा एक रीजन है कि आपकी बॉडी के अंदर जो डाइजेशन का इनिशियल स्टेप आपके माउथ में होना चाहिए था, वो तो आपने बाईपास कर दिया। मैं, मैं ठीक कह रहा हूं चेतन जी?
बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप।
तो वो स्टेप जब बाईपास हो गया तो आपके इंटेस्टाइन को, आपके स्टमक को, आपके पैनक्रियाटिक सेल्स को बॉडी में ज्यादा काम करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से शुगर के लेवल्स आपके सामान्य लेवल्स को क्रॉस कर जाएंगे। And this is the reason कि आपके घर में अगर एक छोटा बच्चा है तो उसके प्री डायबिटिक या उसके डायबिटिक होने का सबसे बड़ा कारण उसकी ईटिंग हैबिट्स हैं या आपका एज अ पेरेंट उसे खाना खिलाने का तरीका। तो चलिए हमारी इस चर्चा को एक नया मोड़ देते हैं, एक ऐसे सवाल पे जाते हैं जो मैं समझता हूं कि हमारे दर्शकों के मन में जरूर उमड़ रहा होगा। बहुत लोग कहते हैं भाई मीठा मत खाइए, क्या मीठा खाने से डायबिटीज हो जाती है या मीठा खाने से डायबिटीज बिगड़ जाती है, या मीठा किस प्रकार की चीज को मीठा कहा जा रहा है? आइए डॉक्टर भूषण से जानते हैं कि ये जो मीठा वर्ड है, क्या चीज मीठी है और क्या चीज मिठास है, इसका डायबिटीज से, शुगर से क्या कोरिलेशन है, आइए जानते हैं।
मीठा हमको ये समझना है, जैसे कि मैंने पहले कहा, बिना मिठास, बिना शुगर, बिना ग्लूकोज हमारी बॉडी सांस तक नहीं ले सकती, हम आवाज तक नहीं कर सकते। हमें कोई भी काम करना उसके लिए मीठा का होना बॉडी में बहुत जरूरी है। लेकिन ये भी जानना बहुत जरूरी है कि मीठा क्या, क्या रसगुल्ले को मीठा कहा या मैंने चीकू के अंदर पड़ा हुआ नेचुरल मीठे को कहा। मीठा तो बहुत अवेलेबल है इस यूनिवर्स के अंदर, इसका ग्रहण कैसे करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा कल्चर के अंदर, हमारे आयुर्वेदा के अंदर सबसे बेहतरीन तरीका खाने का ये था कि शुरुआत खाने की मीठे से करते थे, फॉलोड बाय द फूड. और हम आजकल उल्टा करते हैं क्योंकि वेस्टर्नाइजेशन का इतना दबदबा हो गया, एक डेजर्ट नाम का एक कॉन्सेप्ट चल पड़ा है कि खूब सारा खाना खाने के बाद हम डेजर्ट, जो कि एक्सेसिव बॉडी के अंदर इतना तेज, इतना ज्यादा शुगर कंटेंट हो जाता है कि बॉडी उसको रिटेन नहीं कर पाती। दूसरा क्या है कि मीठा, मीठा जब हम शुरू में खाते हैं तो हमारे ब्रेन से एक खास किस्म का हार्मोन एक्टिवेट होता है जिसको कहते हैं हंगर हार्मोन, लेप्टिन नाम का एक हार्मोन जो एक्टिवेट होता है, जो हमें यह कहता है कि आपकी बॉडी में कितनी शुगर कंटेंट चाहिए। जैसे ही वो शुगर कंटेंट फिल हो जाता है और आप खाने के लिए मना कर देते हो, अंदर से ही आप कहते हो बस मैंने अब खा लिया। ये कौन कहता है? This particular hormone. हम इतनी तेजी से खाना खाते हैं कि ये हार्मोन एक्टिव ही नहीं होता। इस हार्मोन को अगर टेक्निकली मैं देखूं 10 से 15 मिनट लगेंगे एक्टिवेट होने के लिए, जबकि आज की डेट में 5, 6, 7 मिनट के अंदर हम पूरा का पूरा मील खा जाते हैं। हमें ये देखना है कि बिना मीठे से हमारी बॉडी चलेगी नहीं और हम किस टाइप का मीठा खा रहे हैं, ये हमें इसके बारे में बहुत गहन तरीके से चर्चा भी करनी है, सोच भी ना भी है और आइंदा ये ध्यान भी रखना है कि हम क्या इनटेक कर रहे हैं।
यानी एक चीज तो क्लियर है, आप अपने पूरे दिन में जिस प्रकार का खाना खा रहे हैं उसमें हो सकता है कि कुछ चीजें ऐसी हों जो पूर्ण रूप से मीठी हैं और कुछ चीजें ऐसी हैं जिनमें मिठास यानी चीनी या कोई भी मीठी चीज को एज एन इंग्रेडिएंट यूज नहीं किया गया है, लेकिन उसकी सही मात्रा अगर आपके शरीर में नहीं जा रही है या आप कह सकते हैं कि आप उसको एक्सेसिवली इंटेक कर रहे हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं आपके शरीर में जाके ग्लूकोज के लेवल्स को बढ़ाने में योगदान दे सकती है। यानी हर मीठी चीज is a contributory factor to diabetes, ये स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। अगर आपके द्वारा पूरे दिन में कोई भी प्रकार का खाना अगर आप सही तरीके से नहीं सेवन कर रहे हैं, सही मात्रा में नहीं सेवन कर रहे हैं, सही समय पे नहीं सेवन कर रहे हैं, या आपके लाइफस्टाइल हैबिट्स ही ऐसी हैं, तो आपको डायबिटीज होने का खतरा डेफिनेटली है या आप प्री डायबिटिक हो सकते हैं। तो चेतन जी, मैं जानना चाहूंगा कि आपकी इस बारे में क्या राय है कि वाकई में हमारे खाने में मिलावट हुई हुई मीठी चीजें या मिलावट हुई हुई चीनी या कोई ऐसी चीजें जिनमें मिठास नहीं है, क्या वो भी कंट्रीब्यूटरी फैक्टर है शुगर के लेवल्स को बढ़ाने में?
खाना, खाने के अंदर माइक्रो कंटेंट्स होते हैं और मैक्रो कंटेंट्स होते हैं। अगर हम मैक्रो कंटेंट्स को डिवाइड करें तो मैक्रो कंटेंट्स होते हैं fats, proteins, carbohydrates, micro contents होते हैं विटामिन्स, उसके अंदर और अलग मिनरल्स वगैरह वगैरह। अब जो कार्बोहाइड्रेट्स है ना, sugar is a form of carbohydrate and every चीज़ जो भी प्रोडक्ट हम ले, चाहे हम फ्रूट खाते हैं, चाहे हम वेजिटेबल खाते हैं, चाहे हम सीरियल खाते हैं, चाहे हम वीट खाते हैं, whatever we eat has got his own sugar content in it. There is no need to take extra sugar from outside, which is unnatural, which is white sugar, which is so much harmful. आप अगर गूगल सर्च करोगे तो किसी भी ड्रग से ज़्यादा आज की तारीख में अगर आपको कोई चीज़ क्या कहते हैं उसे हैबिचुअल बना रही है, वो है sugar. Sugar is the most habit forming product in this world, more than any drug. तो आप ये समझिए कि हमारे को ज़रूरत ही क्या है कि हम ऊपर से शुगर लेंगे। हमारे को ठीक है, हमारे को शरीर को चलाने के लिए एनर्जी चाहिए। Energy comes from sugar, sugar comes from carbohydrates, and everything we are eating, everything we are eating has got its own carbohydrate content.
एंड मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस क्या है कि मेरे को भी मीठा खाने का बड़ा शौक था। खाना खाने के बाद मीठे की एक क्रेविंग होती थी कि मीठा खा लो, मीठा खा लो। एक एक्सपेरिमेंट मैंने किया कि एक काम करते हैं कि मीठा खाने से पहले एक घंटा वेट करते हैं। तो आप ये सोचो कि हम क्या करते हैं, खाना खाते हैं और एकदम से मीठा खा लेते हैं। अरे जो खाना अंदर गया है उसको अंदर जाके पचने का टाइम तो दो। टाइम दोगे वो अपने आप एनर्जी रिलीज करेगी। जब वो अपने आप एनर्जी रिलीज करेगी आपकी मीठे की क्रेविंग अपने आप ठंडी पड़ जाएगी। लेकिन ये कोई फॉर्मूला अपनाने को राजी ही नहीं होता है। खाना खाया उसके ऊपर मीठा खाया, ये पेस्ट्रीज, ये तरह तरह की जितनी भी हम शुगरी चीज़ें खा रहे हैं, चॉकलेट्स वॉकलेट्स, ये कब से बनी है? ये अभी कोई पचास सौ सालों से ही तो हमारे सामने आ रही है, इतनी फ्रीली अवेलेबल हो रही है, इससे पहले थोड़ी ना थी हमारे पास। हमारे को तीज त्योहार बर्थडेज में हम खाएं मीठा तो हमारे को किस स्पेशलिटी महसूस होती है। हम रोज़ मीठा खाते जाएं खाते जाएं खाते जाएं, कोई ज़रूरत ही नहीं है। जब कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, अब आप ज़बरदस्ती खाए जाओ और उसके बाद सोचो कि जी मैं सेहतमंद रहूँगा, रह कैसे सकते हो आप? अब आप एक बात बताओ, पहले के जो डॉक्टर होते थे वो डॉक्टर क्या डॉक्टर होते थे? वो आपके घर के हर एक आदमी को जानते थे, आपकी घर की परिस्थितियों को जानते थे, आपके घर के मतलब कि माहौल को जानते थे। वो उस हिसाब से इलाज करते तो उनको पता था कि तुम्हारे घर की परिस्थितियां क्या है, तुम्हारे घर का माहौल क्या है, तुम्हारे को कौन सी मेडिसिन फ़ायदा करेगी, कौन सी मेडिसिन फ़ायदा नहीं करेंगी। हाथ की नब्ज़ को पकड़ के आपकी बीमारी जांचते थे। आज की तारीख में आप टेलीफोनिकली डॉक्टर से कंसल्ट करते हो, भाई मेरे को ना ये हो गया, वो कहेगा अच्छा भाई ये ले ले, ये ले ले, ये ले। अरे भाई ये क्या है, ये क्या है? यही तो सारा का सारा एआई है और क्या है। तो हम गुलाम ही तो बन रहे हैं, हमें मालिक होना चाहिए अपना, हमें गुलाम थोड़ी ना होना चाहिए हमना, और हम गुलाम बन रहे हैं इसीलिए हम बीमार पड़ते जा रहे हैं। हम मालिक बने अपने तो हमारा मजाल है कोई हमारे को बीमार करके दिखा दे। यही तो चीज़ें समझनी है।
बहुत खूब, बहुत खूब। मैं तो समझता हूं कि शायद ही इससे पहले हमारे किसी दर्शक को ऐसी बातें इस तरीके से सुनने को मिली हो जिन्होंने आपकी आंखें खोल के रख दी। आपको शायद आज से पहले ये सब नहीं पता चल पाया होगा कि इग्नोरेंस या इनडिसिप्लिन आपके लाइफस्टाइल का ही सबसे बड़ा कारण है उस बीमारी को न्योता देने के लिए। आपकी आदतें, आपकी हैबिट्स, और जैसा कि चेतन जी ने, भूषण जी ने हमें बताया कि Ayurveda is now the prime solution. In fact allopathy के अंदर भी हर्ब्स का इस्तेमाल हो रहा है। आयुर्वेदा के अंदर एकमात्र आप अपने डायबिटीज पे, अपने शुगर पे कंट्रोल पाने का हर वो अहम ठोस कदम उठा सकते हैं। ayush82 का यहां जिक्र हुआ, एक ऐसी फॉर्मुलेशन का जिक्र हुआ जो आपकी मदद कर रही है। बहुत से लोगों के मन में यहां पे एक नया सवाल और उमड़ रहा होगा, क्योंकि बात हुई है डिसिप्लिन की, बात हुई है आदतों की, कि बहुत से लोग कोशिश करते हैं कि भाई मैं तो अपने खाने पे खूब कंट्रोल करने की कोशिश करता हूं, मैं तो बहुत कोशिश करता हूं कि मीठा ना खाऊं, बट फिर भी मन करता है। मैं सवाल पूछना चाहूंगा भूषण जी से कि सर, क्या हमारी ये आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशंस, स्पेसिफिकली हमने जिक्र किया ayush82 का, क्या उसमें शामिल इंग्रेडिएंट्स जो कि डेफिनेटली हमारे किचन का हिस्सा है, क्या ऐसी भी चीजें हैं उसमें जो किसी भी व्यक्ति विशेष को उसके क्रेविंग्स को कंट्रोल करने में मदद कर सकती है। और साथ ही मैं उन लोगों की तरफ से सवाल पूछना चाहूंगा जो इंसुलिन पे डिपेंडेंट है। बहुत से लोग ऑलरेडी इंसुलिन ले रहे हैं, क्या उनके लिए भी इक्वली एडवांटेजेस है हमारी ये मेडिसिन?
जी बिल्कुल, आयुष 82 में टोटल अगर हम देखें तो पांच इंग्रेडिएंट, जिसके अंदर चार हमारे प्लांट हैं और पांचवा जो है एक रॉक जिसको शिलाजीत, शुद्ध शिलाजीत कहा, उसमें पांच में से एक जो इंग्रेडिएंट जिसके अंदर गुड़मार है। और ये गुड़मार क्या है, जैसे नाम ही देखें गुड़मार, यानी गुड़ को हमने क्या माना कि मीठा। ये अगर कोई आपको कितना भी मैं मीठा खिला दूं, इस पौधे की एक लीफ को आपको चबाने के लिए दे दूं तो आपकी बॉडी का सारा का सारा जो शुगर का कंटेंट है वो नलीफाई कर देगा, उसको न्यूट्रलाइज कर देगा, उसको मार देगा। तभी तो इस पौधे का नाम पड़ा गुड़मार। और ये आयुष 82 का एक प्रोमिनेंट इंग्रेडिएंट है, जिससे हम इसीलिए बार-बार कह रहे हैं कि ये आयुष 82 की जो कि government of India department of CCRAS का जो uh, ये एक फॉर्मुलेशन है, जो एक साइंटिफिक फॉर्मुलेशन है, जिसके अंदर बहुत क्षमता है कि आपकी क्रेविंग के साथ साथ आपका आपका शुगर, आपका क्रेविंग, आपका ओवरऑल जो एक्सेसिव वेट, जो फैट डेपोजिशन है, उसके ऊपर भी बहुत बेहतरीन काम करता है।
यानी कि हमें एक चीज तो क्लियर हो गई, बहुत अच्छे से सर ने संधि विच्छेद करके बताया कि ये जो गुड़ मार है इसके दो शब्द हैं, पहला शब्द है गुड़ और दूसरा शब्द है मार, यानी it's killing the sugar in your body, it's helping you to eradicate that deposited sugar levels in your body. तो आपको बहुत अच्छे से इसका एडवांटेज मिल रहा है। ये एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। इससे पहले की चर्चा में हम लोगों ने जिक्र किया था कि इसमें शिलाजीत भी शामिल है, इसमें करेला भी शामिल है, एक आम की गुठली का जिक्र हुआ सर, मैं चाहूंगा कि हमारे दर्शकों को उस आम की गुठली के बारे में पता चले।
जी। जी, आयुष 82 में दो गुठलियों का जिक्र है, एक गुठली जिसको हमने कहा आम की गुठली और दूसरा जामुन की गुठली। इन दोनों गुठली के अंदर ऐसे फाइटोन्यूट्रिएंट, ऐसे इंग्रेडिएंट रहते हैं कि जो हमारी बॉडी के अंदर पेनक्रियास के बीटा सेल को मोटिवेट करते हैं, उसको प्रमोट करते हैं कि इंसुलिन की जो बॉडी में जरूरत है उसको रेगुलेट करे, ताकि नेचुरली इसको इनटेक करने से नेचुरली बॉडी के अंदर शुगर लेवल वैसा मेंटेन हो जाए जैसा as per the need of the body हो जाए, और नेचुरली जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। मैंने जैसे बात किया दो गुठली, आम सब लोगों ने देखा, बड़ा कॉमन है, और जामुन सब लोगों को मालूम है जो कि बहुत कॉमन है। तो जब कॉमन और ये हमारी बॉडी फ्रेंडली है, कोई ऐसा एक्सट्रैक्ट या ऐसा नहीं है, और जो बनाया जा रहा है जो जीएमपी स्टैंडर्ड्स हैं उनको मद्देनजर रखते हुए बनाया जा रहा है। तीसरा आपने कहा था शिलाजीत, शिलाजीत शिला प्लस जीत, शिला मीन रॉक को चीर के निकलने वाला, जो रॉक को जीत के निकलने वाला एक्सट्रैक्ट, जिसको कहा shilajit. That mean it has n number of minerals जो कि हमारी बॉडी की इम्यून सिस्टम को, हमारी बॉडी के अंदर जो रोग प्रतिरोध शक्ति है, जो स्ट्रेंथ, जो डिफेंसिव मैकेनिज्म है, बीमारियों को बचाने वाला जो मैकेनिज्म है, जिसको हम इम्यून सिस्टम कहें, लिम्फेटिक सिस्टम कहें, उसको, उसकी जो जरूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए शिलाजीत के अंदर बहुत सारे ऐसे मिनरल्स हैं जो हमारी जरूरतों को पूरा करते हैं, बॉडी के अंदर स्ट्रेंथ देते हैं, बॉडी के इम्यून सिस्टम को बढ़ाते हैं। और ये सब जानते हैं अगर किसी का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है तो बहुत सारी डायबिटीज के अलावा साथ साथ बहुत सारी चीजों को भी लुक आफ्टर कर देते हैं ये शिलाजीत। इसके इंग्रेडिएंट नो डाउट हमारे साइंटिस्टों ने, हमारे जो आयुर्वेदा के जो विशेषज्ञ विद्वान जो आ, उन्होंने लंबे समय से रिसर्च करके इन आम चीजों, बड़ी कॉमन चीजों को एक स्पेसिफाई फॉर्मुलेशन परसेंटेज में निकाल के एक बड़े तरीके से जो है आ, सारी दुनिया के सामने ये ayush82 लेके आए हैं। हमारा ये कहना है कि अगर किसी को शुगर है उसके लिए भी ayush82, जिसको होने वाला है उसके लिए भी, और जिसको होने वाला है जहां प्री डायबिटिक है, इन तमाम चीजों के लिए, शुगर, शुगर के लिए, डायबिटीज के लिए, मधुमेह के लिए ayush82 जो कि बहुत बेहतरीन रिजल्ट देने वाली औषधि है।
वंडरफुल। यानी एक चीज तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई कि ayush82 केवल और केवल उन लोगों की ही मदद नहीं कर रहा है जिन्हें डायबिटीज है या जिन्हें डायबिटीज हो चुका है। ये ऑलमोस्ट आपके शरीर में आने वाली वो सारी गतिविधियां जो डायबिटीज के लिए कंट्रीब्यूटरी फैक्टर बन सकती हैं, आपके बॉडी में अराइज हो रहे मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स, आपकी बॉडी में आपकी क्रेविंग की हैबिट्स, आपका सही तरीके से खाना ना खाना, या आपकी बॉडी में वो जो चीजें उमड़ रही हैं जो डायबिटीज का एक प्राइम कंसर्न कॉज बन सकती हैं, उनसे फाइट करने में, आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन अप करने में, आपके पैनक्रियाटिक सेल्स को एक्टिवेट करने में ayush82 का फॉर्मुलेशन एलोपैथिक मेडिसिन से बहुत आगे जाकर आपकी मदद करने में डेफिनेटली कारगर साबित हुआ है। तभी मैं समझता हूं कि चेतन जी जैसे मैन्युफैक्चरर ने हमें यह बताया कि 80% रिपीट ऑर्डर्स आए हैं, और ऐसा तभी होता है जब किसी चीज पे आपका भरोसा लंबे समय तक कायम हो गया हो और आपको अपनी बॉडी में कुछ ऐसे चेंजेस नजर आए हो जिन्हें आप डेफिनेटली कंसिस्टेंटली कंटिन्यू करना चाहते हैं। डेफिनेटली हर एक दर्शक यही चाहता है कि भाई अगर आज मैं अपने मीठे खाने की क्रेविंग पे काबू पा पाया हूं, अगर आज मैं अपने शुगर के लेवल्स को वापस से नॉर्मल रिवर्सल डायरेक्शन में ला पाया हूं, so because of these ayurvedic formulation.